दोस्तों आज के इस वड़ों में आपको बताना वाला हूँ की कैसे आप वट्सप के होम स्क्रीन पर अपना फोटो सेट कर सकते हो आप यहाँ पर देख सकते हो मैंने वट्सप के होम स्क्रीन पर फोटो को सेट कर रखा है जो की देखने में काफी ज़्यादा इस्टैलिस लग रहे है, अट्रेक्टिव लग रहे है, सेम इसी तरह आप भी WhatsApp के home screen को change कर सकते हो, WhatsApp के home screen के background में अपना photo set कर सकते हो, वाल पेपर सेट कर सकते हो या किसी और का फोटो लगा सकते हो मैं आपको बतातूं कि जो भी देखेगा एक बार जरूर चौक जाएगा कि यार भाई कैसे आपने वाटसप के होम स्क्रीन पर फोटो को सेट किया है तो दोस्तों आज का ये वीडियो आप सभी के लिए काफी ज़्यादा इंटरस्टिंग है मैजदार है वीडियो को पूरा जरूर देखना और कई जगर वीडियो पसंद है तो वीडियो को लाइक सेर कॉमेंट चलको सस्क्राइब जरूर कीज़ेगा आप लोग कॉमेंट बॉक्स में कॉमेंट करके ये जरूर पताना कि आप किस कंपनी का फोन यूज करते हो जिससे मुझे ये पता चलेगा क्या कि जो मेरे वीवर्स हैं वो किस कंपनी का फोन सबसे ज़्यादा यूज करते हैं जिसे उस पूंस लेटेड मैं आपको जादा सजादा वड़ो दे पाऊँ, अब चलिवडो को सुरूप करते हैं, दौस्तों अब आपको सबसे पहले अपने फोन के गैलरी को ओपेन करना हैं, अब आपको उस फोटो को ओपेन करना हैं, जिसको आप वटसब के होम स्क्रीन पर सेट करना चाहते हो ठीक है आपको इस तरह फोटो को ओपेन करना है इसके बाद आपको फोटो को जूम करना है ठीक है आपको फोटो को जूम करके फूल स्क्रीन पर सेट करना है ठीक है इस तरह आपको फोटो को सेट करना है फोटो बिल्कुल भी क्रॉप ना हो बिल्कुल भी application install करने हैं आपको play store में जाना है play store में जाने के बाद आपको यहाँ पर search करने है designer tools और आपको यहाँ से इस application को install करने है 5.5 MB का छोटा सब्लिकेशन है और आप देख सकते हो 1 million से भी जादा बार इस application को install किया जा चुक है तो आपको यहां से इस application को install करें इसके बाद दोस्तों आपको WhatsApp को open करने है ठीक है आपको जाना है WhatsApp में WhatsApp में जाने के बाद आपको 3.0 पर tap करने है settings में जाना है chats को open करने है आपको यहां पर एक option लेगा theme आपको इस पर tap करने है dark theme को apply कर दिने ठीक है आपको अपने वर्टसप में डार्क थीम को अपलाई कर देने इसके पद जोस्तो आपको designer tools app को open करने जो application हमने install किया है उसको open करने जब आप designer tools application को open करोगे तो आपको यहाँ पर कुछ इस तरह का interface सो होगा आपको नीचे 3 option मिलेंगे, आपको mockup overlay पर tap करना है, अब दुस्तों आपको यहाँ पर 2 option मिलेगा, portrait, land escape, आपको plus पर tap करना है, हमेशा portrait को ही use करना है, permission को allow करना है, अब दुस्तों आपके phone की gallery open हो जाएगी, जो आपने screenshot लिया है, आपको उसी को select करना है, इस तरह आपको screenshot को select करना है, इसके बाद दुस्तों आपको mockup overlay को enable करना है, अब आपको permission को allow करना है, इस तरह आपको permission को allow करना है, अब आप यहाँ पर देख सकते हो, background में photo show हो रहे है, background में photo दीख रहे है, ठीक है, इसके बाद आपको settings पर tap करना है, अब दुस्तों आपको यहाँ पर काफी स तारे option मिलेंगे, आपको एक option मिलेगा opacity, जो की 70% पर set है, आपको इसको 100% कर देने, आपको इसको full कर देने, दोस्तों आप इसको अपने हिसाब से customize कर सकते हो कि background कितना dark दिखना चाहिए, ठीक है, इस तरह आपको इसको full कर देने, ओके, दोस्तों जब आप notification पैनल को open करोगे तो आपको यहाँ पर mockup overlay so होगा, अगर आप इसको hide करना चाहते हो, background से photo को hide करना चाहते हो, तो आप इस तरह hide कर सकते हो, ठीक है, आप देख सकते हो, photo hide हो चुका है, अब हम WhatsApp को open करते हैं, अभी आप देख सकते हो, हमारे जो WhatsApp को dark है, ठीक है, अब हम यहाँ से so करते हैं, अब आप यहाँ पर देख सकते हो, बैक्ग्राउंड में फोटो दिख रहा है, जो कि देखने में काफी जाता इस्टैलिस लग रहा है, तो दोस्तों इस तरह आप बहुत ही आसानी से, वट्सप के होम स्क्रीन पर अपना फोटो सेट कर सकते हो, बैक्ग्राउंड में आप वाल पेपर लगा सकते हो, या किसी और का भी फोटो आप सेट कर सकते हो, जो कि देखने में काफी जाता इस्टैलिस लगता है, अगर आप सेटिंग्स वगरा को ओपन करोगे, तो आप यह पसंदेट वीडियो को लाइक कर दो, चैनल पर नहीं चल को सस्क्राइब करोगे, क्योंकि मैं ऐसे ही नौलेश्पूल वीडियोज बनाता रहता हूं, वीडियो को देखने के लिए धन्यवाद,